हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग बहुत मज़े करने वाले हैं क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ पिछला दस वर्षों में जो है ये chemical reaction एंड इक्वेशन से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है ना, एंड वेरी शॉर्ट क्वेश्चन, उन सभी को मैं कलेक्ट करके आया हूँ आज यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो बच्चों सबसे पहला क्वेश्चन है कि why we need to balance a skeletal chemical equation, give reason to to justify the statement. तो बच्चों मैंने आपको बताया था स्केलेटल केमिकल इक्वेशन ऐसे केमिकल इक्वेशंस को कहते हैं, ठीक है, जो अनबैलेंस होते हैं, ठीक है। कहने का मतलब जिसमें रिएक्टेंट साइड में नंबर ऑफ एटम और प्रोडक्ट साइड के नंबर ऑफ एटम आपस में मैच नहीं करते हैं, ठीक है। और जो equation law of conservation of mass को ट्रू नहीं करते हैं, ऐसे इक्वेशंस को हम लोग स्केलेटल केमिकल इक्वेशन कहते हैं। और स्केलेटल केमिकल इक्वेशन को हम बैलेंस करते हैं तो इस प्रश्न में ये पूछ रहा है कि आखिर क्यों करते हैं, व्हाट इज़ द नीड, ठीक है। तो चलिए हम लोग आंसर देखते हैं। Skeletal chemical equations are unbalanced and we need to balance chemical equation because of law of conservation of mass. It is stated that matter can neither be created nor be destroyed, therefore chemical equation must be balanced in each and every chemical reaction. समझ में आया बच्चों कि कोई भी chemical reaction जो होते हैं वो कंजर्वेशन ऑफ मास को फॉलो करते हैं, law of conservation of mass को, ठीक है। अतः किसी भी स्केलेटल केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी होता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं क्या आया था। Give giving an example list two information which make a chemical equation more useful and informative. आपसे पूछा जा रहा है कि दो आप एग्जाम्पल बताओ, ठीक है, जो केमिकल इक्वेशंस को ज़्यादा यूजफुल बताते हैं, ठीक है, और इंफॉर्मेटिव बताते हैं। तो पहला है physical state of reactant must be mention. देखिए बच्चों, अगर आप किसी रिएक्शंस में फिजिकल स्टेट को मेंशन करते हैं, ठीक है, तो वो रिएक्शंस काफ़ी अच्छा माना जाता है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होता है, क्योंकि हमें यहाँ पे पता चलता है, क्योंकि हाइड्रोजन जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं गैसेज है, ऑक्सीजन भी गैसेज है, और ये दोनों मिलकर वाटर बना रहे हैं जो कि लिक्विड स्टेट में है, ठीक है। तो ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो जाता है जब आप फिजिकल स्टेट दिखा देते हो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के। तो और सेकेंड क्या है कि condition in which reaction take place are written on the arrow. देखिए ये जो होता है ये रिएक्शंस को बताता है, ठीक है, कि आप रिएक्शंस कैसे कर रहे हो, ठीक है। ये एक तरह का रिएजेंट की तरह काम करेगा। यहाँ पे कैटलिस्ट हो सकते हैं, रिएक्शन के प्रोसेस को हम बता सकते हैं, टाइप ऑफ रिएक्शंस बता सकते हैं, ठीक है ना। बर्निंग कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हम लोग यहाँ पर इसे कंबस्शन कर रहे हैं, ठीक है। तो एरो के ऊपर कोई भी इंफॉर्मेशन अगर लिखा हुआ रहता है तो वो इक्वेशंस के सारे इन्फॉर्मेशंस को हमें तुरंत में एट ए टाइम बता देते हैं कि आखिर ये रिएक्शन में व्हाट इज़ हैपनिंग, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है बच्चों, write a balance chemical equation for the process of photosynthesis. देखिए बच्चों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड सेकेंड इसी में क्वेश्चन है, when do desert plant take up carbon dioxide and perform photosynthesis.
तो बच्चों फोटोसिंथेसिस का सिंपल सा प्रोसेस है कि carbon dioxide plus six mole of water जो है सनलाइट के प्रेजेंस में वन मोल ऑफ ग्लूकोज और सिक्स मोल ऑफ O2 बना रहे हैं, ठीक है। आप बच्चों यहाँ पे एक चीज़ और कर सकते हो कि ये एकदम मैंने नेट इक्वेशन लिखा है, आप इसे ऐसा भी लिख सकते हो six C O two plus twelve mole H two O, ठीक है ना, in the presence of sunlight give six H twelve O six plus six O two plus six H two O, okay. तो मैंने यहाँ पे twelve H two O minus six H two को बैलेंस करके लिखा है, ठीक है, ये केमिकल इक्वेशन। तो सेकेंड इसमें पूछ रहा है when do desert plant take up carbon dioxide and perform photosynthesis. तो बच्चों इन डेजर्ट प्लांट में स्टोमेटा ओपन होते हैं नाइट में, ठीक है, और नाइट में वो सी ओ टू क्या करते हैं, ले लेते हैं और स्टोर कर देते हैं in the form of acid and use during the day time for the photosynthesis, ठीक है। तो कॉमन सा क्वेश्चन है, वन मार्क्स का क्वेश्चन था ये, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर देखते हैं क्या पूछा गया था। Name the type of chemical reaction represented by the following chemical equations. तो बच्चों हमें यहाँ पर क्या करना है, केमिकल इक्वेशंस को देख के इसके टाइप को बताना है, ओके। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड प्लस वाटर जो है रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है, अतः हम कह सकते हैं वी कैन से हियर कि this is a combination reaction, ठीक है। देख रहे हो ना कंबाइन हो रहा है, कैल्शियम ऑक्साइड सीधा सीधी कॉम्बिनेशन हो गया एच टू ओ से रिएक्ट कर रहा है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। इसी तरह आप यहाँ पर देख रहे हो कि B A C L two और A L two S O four whole thrice barium chloride जो है एल्युमिनियम सल्फेट से रिएक्ट करके बेरियम सल्फेट और एल्युमिनियम क्लोराइड बना रहा है। तो बच्चों हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे आयन एक्सचेंज हो रहे हैं दोनों के, ठीक है ना। और हमें पता है जब दो कंपाउंड्स के बीच आयन एक्सचेंज होते हैं तो ऐसे रिएक्शंस को हम डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस कहते हैं। और तीसरा रिएक्शन आप देख रहे हो कि हम लोग आयरन सल्फेट को हीट कर रहे हैं और F E two O three बना रहे हैं, फेरिक ऑक्साइड बना रहे हैं, plus sulphur dioxide plus S O three, ठीक है ना, सल्फेट ट्राइऑक्साइड बना रहे हैं। तो बच्चों यहाँ पे हीट कर रहे हैं, इट मीन्स हम लोग आयरन सल्फेट को डिकम्पोज कर रहे हैं, अतः डिकम्पोज करके हम लोग F E two O three, sulphur dioxide और एस ओ थ्री प्रिपेयर कर रहे हैं। तो ये रिएक्शंस जो होगा डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगा। तो इस तरह हमने देखा पहला reaction combination, second reaction double displacement due to ion exchange and third reaction is decomposition reaction. Fifth question क्या पूछा गया था बच्चों, state the type of chemical reaction and chemical equation that take place in the following. देखिए पहला हमसे पूछ रहा है कि आपको केमिकल इक्वेशंस भी लिखना है और किस तरह के केमिकल इक्वेशंस हुआ था, किस टाइप से, ये भी हमें प्रेजेंट करना है। तो पहला देखिए magnesium wire is burn in the air. तो बच्चों मैग्नीशियम वायर को जब हम लोग एयर के साथ बर्न करते हैं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है, ठीक है ना। और मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है कि मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ जो रिएक्शन करता है एक प्रकार का कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहता है, और ये एक रेडॉक्स रिएक्शन है, क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ पे मैग्नीशियम जो है ऑक्सीजन को मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करके मैग्नीशियम ऑक्साइड बना रहा है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कॉम्बिनेशन ऑफ ऑक्सीजन एटम है, जबकि यहाँ पर आप ऑक्सीजन में देख रहे हो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन एटम है, तो इसका रिडक्शन हो रहा है और ये मैग्नीशियम का यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो हम कह सकते हैं combination reaction and redox reaction है। दूसरा देखिए, इलेक्ट्रिक करंट को पास कर रहे हैं हम वाटर से, तो बच्चों जब वाटर में इलेक्ट्रोलाइसिस कराओगे तो आपको हाइड्रोजन और हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस मिलेगा, और ये एक तरह का डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, और इस तरह के डिकम्पोजिशन हम लोग इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन रिएक्शंस कहते हैं। ये क्वेश्चन है पता है बराबर पूछे जाते हैं हम लोगों से एग्जाम में, ठीक है ना, और एकदम डिफरेंट डिफरेंट वे में पूछा जाएगा ये क्वेश्चंस और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और थर्ड क्वेश्चन देखो, ammonia and hydrogen chloride gas are mixed. तो बच्चों अमोनिया को जब एच सी एल से रिएक्ट कराते हैं तो अमोनियम क्लोराइड बनता है, और यह अमोनिया क्लोर एच सी एल से रिएक्ट कर रहा है तो ये सीधा सीधी कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, six number, write the essential condition for the following reaction to take place. ठीक है, जैसे आप देख रहे हो two A G B R gives two A G plus B R two and write one application of this reaction. And second question पूछा जा रहा है complete the following chemical reaction, equation of a chemical reaction F E S O four gives F E two O three plus dot plus dot. And third question पूछा जा रहा है what happen when, what happen, uh, when, uh, water is added to quick lime, lime, uh, and write chemical equation. Lime हो गया यहाँ पे, ठीक कर लेंगे, ठीक है। तो बच्चों पहला क्वेश्चन देखो, A G B R gives A G R B R two. तो यहाँ पे देखिए A G B R silver bromide का कब सिल्वर और ब्रोमीन देगा, तो मैं आपको बता दूँ कि जब हम इसको सनलाइट के प्रेजेंस में क्या कराएँगे, रिएक्शन कराएँगे, ठीक है। तो सनलाइट के प्रेजेंस में ये क्या होगा, ये सिल्वर और ब्रोमीन देगा। सेकेंड में देखिए आयरन सल्फेट को जब हीट करेंगे तो F E two O three ferric oxide के अलावा सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड बनेंगे, ठीक है ना बच्चों। ऐसे भी आप ध्यान दे रहे हो, यहाँ पे आयरन सल्फेट है तो सल्फेट है तो सल्फर डाइऑक्साइड तो बनना तय था, और इस रिएक्शन में साथ साथ सल्फर ट्राइऑक्साइड भी बन रहे हैं। थर्ड इसी में दिया हुआ है कि what happen when water is added to quick lime and write chemical equation. तो बच्चों जब वाटर को हम लोग क्विक लाइम में ऐड करते हैं तो मैं बता दूं आपको स्लैक लाइम का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना, स्लैक लाइम का फॉर्मेशन होता है एड हिसिंग साउंड, ठीक है, and lot of heat is evolve, इसमें बहुत सारे हीट भी क्या होते हैं, इवॉल्व होते हैं। ओके, इट मीन्स ये एक तरह का एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। मैंने आपको पहले ही बताया है कि जब हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड को सी ए ओ को प्लस वाटर से रिएक्ट करते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ओ एच का होल टू बनता है। यहाँ पे मैंने रिएक्शन, अ, मैं भूल गया बच्चों, आप इसे सही कर लिख लेंगे रिएक्शन। ओके, ठीक है, मैंने आपको बता दिया ना calcium oxide plus water gives C O H का whole two calcium hydroxide. Okay, चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग, दो gram of ferrous sulphate crystal are heated in a dry boiling tube. तो हमसे पूछा जा रहा है list any two observation, ठीक है, list any two observation and name the type of the chemical reaction taking place and write the chemical equation for the reaction. तो बच्चों दो ग्राम फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स है, ठीक है, हीट कर रहे हैं बॉइलिंग ट्यूब में, तो बोल रहा है दो ऑब्जर्वेशन बताओ। तो मैं आपको पहले बता दूँ, green copper sulphate F E S O four disappear होगा और रेडिश ब्राउन सॉलिड क्या होगा, फॉर्म होता चला जाएगा। ओके, पहला ऑब्जर्वेशन। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या होगा, यह एक प्रकार का डीकम्पोजिशन रिएक्शन होगा, ठीक है, यह एक प्रकार का क्या होगा, डीकम्पोजिशन रिएक्शन होगा। और तीसरा, राइट द केमिकल इक्वेशन। तो देखिए यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, आयरन सल्फेट को हीट कर रहे हैं तो F E two O three plus S O two plus S O three prepare हो रहा है। ओके, तो क्वेश्चन काफ़ी आसान था कि दो ग्राम फेरस सल्फेट क्रिस्टल को हीट कर रहे हैं, ठीक है, बॉइलिंग ट्यूब में, तो क्या क्या होगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं, फेरस सल्फेट का जो कलर था ग्रीन था पहले, ठीक है, वो कलर क्या हो जाएगा, डिसअपियर होता चला जाएगा और उसका कलर जो है ब्राउनिश होता चला जाएगा, ठीक है। और ये रिएक्शन एक प्रकार का डीकम्पोजिशन रिएक्शन है, ठीक है। ये रिएक्शन जो हम लोगों का कैसा है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन है, ठीक। और नेक्स्ट जो है आपका ये आयरन सल्फेट जो है ये रिएक्ट करके क्या बना रहा है, एफ ई टू ओ थ्री और, अ, एस ओ टू और एस ओ थ्री। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं बाबू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, define a balance chemical equation, why should an equation, uh, should be balanced. तो बच्चों कोई भी इक्वेशन हम लोग बैलेंस इसलिए करते हैं क्योंकि हमें law of conservation of mass को फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि हमें पता है कि matter can neither be created nor be destroy in a chemical reaction. Second question क्या पूछ रहा है, write the balance chemical equation for the following reaction. देखो बच्चों पहला क्वेश्चन है phosphorus burn in presence of chlorine. Phosphorus को हम लोग क्लोरीन के साथ बर्न कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे P four plus C L two और बना क्या रहा है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड। तो बच्चों फार्मूला होता है पेंटाक्लोराइड का पी सी एल फाइव होता है। ओके, नेक्स्ट है बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस। तो नेचुरल गैस हम लोग मीथेन को बोलते हैं बच्चों। मीथेन को हम बर्न करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है। दिस, अ, नेक्स्ट है द प्रोसेस ऑफ रिस्पायरेशन। तो रिस्पायरेशन में क्या होता है बच्चों, हम लोग यहाँ पे ग्लूकोज को, अ, सी ओ टू, अ, ग्लूकोज को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे सी ओ टू और वाटर बनेगा। मैंने आपको शुरू में भी बताया था ये रिएक्शन, वहाँ पे मैंने आपको, अ, मैंने लिखा था ग्लूकोज, अ, प्लस, अ, ओ टू और फिर मैंने यहाँ पे आप, अ, आप देखे होंगे यहाँ पे मैंने माइनस कर दिया था। ओके, तो आप इस रिएक्शन को देखेंगे कि क्या होता है द प्रोसेस ऑफ रिस्पायरेशन हम लोगों में। तो ग्लूकोज जो है ऑक्सीजन से रिएक्ट करके, अ, ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी बनाता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं अगला है explain two ways by which food industries prevent rancidity. तो बच्चों rancidity can be prevented by adding antioxidant to food containing. पहला पॉइंट मैंने बताया कि हमसे पूछ रहा है कि इंडस्ट्रीज़ में रैंसिडिटी को कैसे बचाया जा सकता है, ठीक है। तो हम लोगों ने बच्चों पढ़ा था ना, रैंसिडिटी में क्या होता है कि खाना ख़राब हो जाते हैं, कहने का मतलब वो एयर से क्या होते हैं, रिएक्ट कर लेते हैं, जो भी फूड होते हैं वो एयर से अगर मॉइस्चर से रिएक्ट कर लेंगे तो बर्बाद हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे। तो उसे बचाने के लिए क्या किया जाता है, फैक्ट्री में एंटीऑक्सीडेंट मिलाया जाता है। Fat and oil, for example butylated hydroxy anisole is added to butter as antioxidant, ठीक है ना। फैट और ऑयल कहने का मतलब ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसोल में हम लोग but is added to butter, butter में ऐड कर दिया जाता है ब्यूटा ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसोल, जिससे कि इसे हम लंबे समय तक प्रिजर्व करके रख सके, ठीक है। It can be prevented by packing fat and oil containing food in nitrogen gas. Nitrogen gas भी भरा जाता है पैकेट में ताकि एयर से डिस्कनेक्ट किया जा सके। और सेकेंड क्वेश्चन है discuss the importance of decomposition reaction in metal industry with three point. तो बच्चों molten NaCl is electrolytically decomposed to form sodium metal and aluminum metal is obtained by the electric decomposition of uh, bauxite are mixed with cryolite and carbonate ores are thermally decomposed to give metal oxide which on reduction give metal. हमसे पूछा क्या जा रहा था ना कि discuss the importance of decomposition reaction in metal industry with a three point. बोल रहा है कि हम लोग डिकम्पोजिशन रिएक्शंस करके क्या क्या इम्पोर्टेंस है उसका डिकम्पोजिशन रिएक्शन में मेटल इंडस्ट्री में। तो देखो हम लोग मेटल प्राप्त कर रहे हैं ना, देखो आप यहाँ पे मोल्टन NaCl से हम लोग क्या कर रहे हैं, सोडियम प्राप्त कर रहे हैं, ये एक इंपॉर्टेंस हो गया। एल्युमिनियम मेटल को प्राप्त कर रहे हैं बॉक्साइड को डिकम्पोज करके, ठीक है। कार्बोनेट ओर्स को डिकम्पोज करके मेटल ऑक्साइड और उसके बाद उसको रिडक्शन करके मेटल प्राप्त किया जाता है। तो ये तीन कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, सब में मेटल हम लोग देख रहे हैं प्राप्त हो रहा है। तो ये बहुत बड़ा ना इंपॉर्टेंस है कि हम डिकम्पोजिशन रिएक्शन करके मेटल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए हमसे सवाल कभी कभी पूछ देता है घुमा के कि discuss the importance of decomposition reaction in metal industry. मतलब मेटल इंडस्ट्री वाले लोग क्या करते हैं, डिकम्पोज करके मेटल को फटाफट एक्सट्रैक्ट करने में लगे रहते हैं। अगला प्रश्न है write chemical equation reaction taking place when carried out with the help of iron react with steam. तो बच्चों आयरन स्टीम से रिएक्ट करके F E three O four बनाता है, ठीक है, plus four H two hydrogen gas बनाता है। इसके बाद मैग्नीशियम डाइल्यूट एच सी एल से रिएक्ट करके मैग्नीशियम क्लोराइड बनाता है और कॉपर को जब हम हीट करते हैं ऑक्सीजन के साथ तो कॉपर ऑक्साइड बनता है, ठीक है। अगला प्रश्न है write One example for each of the decomposition reaction carried out with the help of electricity, heat और लाइट। फिर देखो वही रिएक्शन है, डिकम्पोजिशन करा रहा है। तो वाटर का जब डिकम्पोज कराएँगे तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन बनेगा, हीट से डिकम्पोज कराएँगे कैल्शियम कार्बोनेट को तो कैल्शियम ऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। और अगर हम सिल्वर ब्रोमाइड को सनलाइट के प्रेजेंस में डिकम्पोज कराएँगे तो सिल्वर और ब्रोमीन बनेगा। तो सारा के सारे जो है डिकम्पोजिशन रिएक्शन है और हम लोगों ने पढ़ा भी था डिकम्पोजिशन रिएक्शन के थ्री टाइप्स होते हैं, बाय इलेक्ट्रिसिटी, बाय हीट और बाय सनलाइट। सेकेंड क्वेश्चन है which of the following statement is correct and why copper can displace silver from the silver nitrate and silver can displace copper from the copper sulphate solution. तो बच्चों copper can displace silver from silver nitrate solution because copper is more reactive than silver. अतः ध्यान देंगे बच्चों कि कॉपर जो है सिल्वर नाइट्रेट में से सिल्वर को क्या करेगा, डिस्प्लेस कर देगा, क्योंकि सिल्वर जो है लिस्ट रिएक्टिव है और कॉपर अपना कंपाउंड बना लेगा। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि कॉपर जो है सिल्वर को डिस्प्लेस किया है और कॉपर नाइट्रेट बनाया है और सिल्वर को बाहर कर दिया है, ठीक है। अगला प्रश्न है which product will be obtain when lead nitrate it is heated simply. तो बाबू लेड नाइट्रेट को जब हम हीट करते हैं तो लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन बनता है, ठीक है। और ये एक प्रकार का थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। कैसा है? थर्मल। हमसे पूछा भी है किस प्रकार का यह डिकम्पोजिशन हो रहा है, तो चूँकि हीट के प्रभाव में ये डिकम्पोज हो रहा है तो हम इस रिएक्शन को डिकम थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन कहते हैं। अगला प्रश्न है what is the mean by skeletal type chemical equation, what does it represent. Okay, using the equation for electrolytic decomposition of water, differentiate between skeletal chemical equation and balance chemical equation. ठीक है, तो बच्चों हमसे पूछा जा रहा है स्केलेटल टाइप chemical इक्वेशन क्या है, तो मैंने आपको पहले भी बताया कि स्केलेटल टाइप chemical इक्वेशन वो इक्वेशन होता है जो अनबैलेंस इक्वेशन होता है। अतः इसे बैलेंस करने की जरूरत होती है, ठीक है ना, क्यों? क्योंकि law of conservation of mass को कोई भी इक्वेशन क्या करता है, फॉलो करता है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख रहे हो मैंने वाटर का इलेक्ट्रोलाइज कराया तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन बना, एक स्केलेटल फॉर्म में बना, ठीक है। अब hydrogen oxygen are retain in the atomic form and equation is not balance, ठीक है। अतः हम इसे स्केलेटल पहले इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे, सिंपली एच टू ओ जो है एच टू और ओ टू में टूटेगा और उसके बाद फिर से हम इसे बैलेंस करना स्टार्ट करेंगे और ये एक बैलेंस फॉर्म हो गया। इस तरह से तो इक्वेशन हम लिखेंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रोलिसिस होगा तो एटम में टूटेगा नहीं, मॉलिक्यूल्स में ब्रेक करेंगे। ओके, तो पहले मॉलिक्यूल्स बना लिए और उसके बाद जो है हम लोगों ने हिट एंड ट्रायल मेथड से इसे बैलेंस कर दिया। अगला प्रश्न है write balance chemical equation for the following reaction. तो बच्चों सिल्वर ब्रोमाइड को जब हम लोग सनलाइट के साथ एक्सपोज कर रहे हैं तो सिल्वर ब्रोमीन बन रहा है, हमें इसका बोल रहा था बैलेंस करने, तो मैंने डायरेक्ट बैलेंस करके यहाँ पे लिखा है। आप स्टेप फॉलो करेंगे, ठीक है ना। मैंने पहले A G B R gives A G plus B R two कर दिया, फिर मैंने ए जी को बैलेंस कर लिया दो से मल्टीप्लाई करके। उस तरह सोडियम को हाइड वाटर से रिएक्ट करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाया और इसे भी हीट एंड ट्रायल मेथड से मैंने बैलेंस किया है, ठीक है।
अगला है identify the type of chemical reaction. तो बच्चों आप देख रहे हो कि मीथेन, अ, ओ टू के साथ रिएक्ट कर रहा है, यहाँ पे एरो होगा, एरो आप कर लेंगे, ठीक है ना। कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बना रहा है, ठीक है। तो मीथेन का आप देख रहे हो यहाँ पे कंबस्शन हो रहा है, कंबस्शन के साथ साथ ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी है। अतः हम कहेंगे कि ये पहला रिएक्शन जो है कंबस्शन के साथ साथ ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये रिएक्शन में आयन की एक्सचेंज हो रही है और आयन का जब दोनों एक्सचेंज करता है तो हम लोग कहते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। अतः ये सेकेंड वाला जो है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। इस तरह आप कैल्शियम ऑक्साइड को वाटर के साथ रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना रहे हो, ठीक है। और यहाँ पे कॉपर सल्फेट जिंक के साथ रिएक्ट करके जिंक सल्फेट और कॉपर बना रहा है। तो देखो अब क्या हुआ, यहाँ पे तो सीधा कंबाइन हो गया और ये लेकिन यहाँ पर देखिए जिंक जो है कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन से कॉपर को हटा दिया, तो अतः यह डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। अगला है write balance chemical equation for the reaction between the magnesium और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो आप देखो मैग्नीशियम और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बीच जब रिएक्शन हमने कराया तो मैग्नीशियम क्लोराइड और हाइड्रोजन बना, ओके। अब आप इसे बैलेंस कर सकते हो हिट एंड ट्रायल मेथड से ना। और ध्यान देना क्या कि ये रिएक्शन जो एक प्रकार का डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा है, क्योंकि मैग्नीशियम जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड से हाइड्रोजन को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस करके अपना स्थान बना ले रहा है, ओके। अगला है describe an activity to observe that what happens when quick lime is added to water taken in the beaker, state two important observation and name the type of reaction taking place. और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी-कभी हम लोग को एक्टिविटी टाइप भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, हमसे बोल रहा है कि एक एक्टिविटी डिस्क्राइब करो, ठीक है ना। जब कोई एक लाइम को हम लोग वाटर में क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ठीक है, जो एक बीकर में लिए गए हैं, देखिए इस बीकर में दिख रहा है ना, कैल्शियम ऑक्साइड है, क्विक लाइम है, वाटर है और ये बीकर हो गया, ठीक है ना। वाटर और कैल्शियम ऑक्साइड दोनों मिले हुए हैं। तो हमें इसका ऑब्जर्वेशन बताना है और इस रिएक्शन क्या हुआ इस रिएक्शन में, इसके विषय में डिस्कस करना है। तो बच्चों हमारा एम क्या था इस रिएक्शन में कि to observe what happen when quick lime is added to water taken in the beaker. हमारे यहाँ पे एम यही है कि इस बीकर में जो हमने क्विक लाइम को लिया है पानी के साथ, ठीक है ना, इसमें क्या होने वाला है इसके साथ। तो देखिए हमने बीकर लिया, बीकर में क्विक लाइम डाला, कैल्शियम ऑक्साइड को बोलते हैं, ठीक है ना, वाटर लिया। इसके बाद प्रोसीजर आप देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया, इसमें पाँच ग्राम कैल्शियम ऑक्साइड लिया है, ओके। और इसमें धीरे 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 मैंने पानी देके इसके इसे डाइल्यूट करता चला गया, ठीक है। इसके बाद हमने बीकर को टच किया, ठीक है ना, और ऑब्जर्वेशन को नोट किया, ठीक है। Calcium oxide react with water vigorously to form calcium hydroxide. हमने देखा कि कैल्शियम ऑक्साइड जो है तेज़ी से वाटर के साथ क्या कर रहा है, रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। और इस दौरान यहाँ से हम ऐसा भी फील कर रहे हैं कि हीट निकल रहा है, इसका मतलब एवोल्यूशन ऑफ हीट हो रहा है, एक प्रकार का एक्सोथर्मिक रिएक्शन हमें देखने को मिल रहा है। आप ये रिएक्शन देखो, ऐसा ही हुआ होगा कुछ। केमिकली हम इस तरीके से इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि कैल्शियम ऑक्साइड वाटर से रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और हीट बना रहा है, और ये स्लैक्ड लाइम है। देख रहे हो ना, ये क्वेश्चन बार बार घुमा घुमा के पूछ रहा है हम लोगों से, ठीक है। It is a exothermic process, क्योंकि इस एक्टिविटी में क्या हो रहा है, हीट बाहर निकल रहा है। अगला प्रश्न देखिए, what is the colour of the ferrous sulphate crystal, how does this colour changes after heating. तो बच्चों अभी जस्ट मैंने बताया था कि फेरस सल्फेट का जो कलर होता है ग्रीन होता है, ठीक है ना, और ये इसको जैसे ही आप हीट करोगे तो ये ब्राउनिश कलर में हो जाएगा, रेडिश ब्राउनिश कलर में, ठीक है ना। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि वहाँ पे आयरन थर्ड ऑक्साइड का फॉर्मेशन होगा। Give an example each for thermal decomposition and photochemical. तो आपको बोल रहा है कि दो एग्जाम्पल दो, एक थर्मल डिकम्पोजिशन का और एक फोटोकेमिकल का, तो आप दे सकते हो। यहाँ बोल रहा है ना, पर हमसे तो बस पूछा कि how does this colour changes, मैंने रिएक्शन भी आपको लिख के बताया कि हमने कैसे डिकम्पोज किया। तो देखो थर्मल डिकम्पोजिशन है में कॉपर कार्बोनेट को हम लोग हीट कर रहे हैं तो कॉपर ऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, और फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन में देख रहे हैं कि सिल्वर क्लोराइड सनलाइट के प्रेजेंस में सिल्वर और क्लोरीन बना रहा है। इसके बाद देखिए why does the colour of copper sulphate solution change when an iron nail is dipped in it, write two observation. तो बच्चों it is because displacement reaction take place, iron displace copper from copper sulphate solution and forms pale green and colour solution of F E S O four and reddish brown copper metal get deposit. फिर देखिए सेम क्वेश्चन था, ठीक है। इसका मतलब आप गौर कीजिएगा, मैंने, अ, करीब 50 क्वेश्चंस पूरा लास्ट 10 ईयर का पॉइंट किया है, तो आप इसमें पूरे 50 क्वेश्चन में ना आप केयर करना कि कौन-कौन क्वेश्चन बार-बार रिपीट कर रहा है, ठीक है, और उस क्वेश्चन को पूछने का वे जो देखिए एग्जामिनर का बिल्कुल अलग है। तो हमें भी इस तरीके से क्या है ना सोचना पड़ेगा क्वेश्चन में, तभी जाके हम लोग प्रश्न को क्या कर सकते हैं, अ-, अच्छे से, अ, सॉल्व करके आ सकते हैं एग्जाम में। ओके, अगला प्रश्न देखो, translate the following statement into chemical equation and then balance it. Barium chloride react, uh, with aluminum sulfate to give aluminum chloride and, uh, precipitate of barium sulfate. State two type in which this reaction can be classified. Simple है, आप रिएक्शन लिख दो, बेरियम क्लोराइड को एल्युमिनियम सल्फेट से रिएक्ट कराओ तो बी एस ओ फोर बनेगा प्लस एल्युमिनियम क्लोराइड, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे आयन एक्सचेंज हो रहा है, तो ये रिएक्शन जो है डबल डिस्प्लेसमेंट भी है, और जो कि यहाँ पे हम सॉलिड फॉर्म देख रहे हैं बी एस ओ फोर का, तो हम कहेंगे ये रिएक्शन प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी है। अगला प्रश्न देखिए, why are decomposition reaction are called opposite of combination reaction. तो बच्चों डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होता है, कंपाउंड ब्रेक डाउन करते हैं, जबकि कॉम्बिनेशन रिएक्शन में क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट या दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड या एक एलिमेंट कंपाउंड आपस में मिलकर न्यू कंपाउंड बनाते हैं। तो ये सीधा सीधे यहाँ से पता चल रहा है कि एक क्या हो रहा है, डिकम्पोज हो रहा है, दूसरा मिलके कम, अ, कंपाउंड बना रहा है। तो ये देखने से भी लग रहा है कि दोनों रिएक्शन जो है अपोजिट रिएक्शन है। तो हम कहते हैं कि डिकम्पोजिशन और कॉम्बिनेशन रिएक्शन जो होते हैं वो अपोजिट होते हैं एक दूसरे के। अगला प्रश्न है बच्चों की the following diagram displays a chemical reaction, observe carefully and answer the following. इस तरह क्वेश्चन बच्चों लोग बहुत फंसते हैं, लेकिन बहुत सिंपल सवाल है। सिल्वर क्लोराइड इसमें रखा हुआ है कंटेनर में, सनलाइट पड़ रहा है, तो हमें पता है सिल्वर क्लोराइड का डिकम्पोजिशन होगा किसके प्रेजेंस में, सनलाइट के प्रेजेंस में। यहाँ पे एक photo de decomposition, photochemical decomposition होगा, तो सिल्वर क्लोराइड जो है सिल्वर प्लस क्लोरीन में टूट जाएगा, ठीक है।
इसके बाद हमसे पूछा भी identify type of chemical reaction that will the place in definite it and how will the colour of the salt change, write the chemical equation of reaction and mention one commercial use of that salt. तो बच्चों फोटो केमिकल डिकम्पोजिशन रिएक्शन में those reaction in which a compound break down into simple substance. तो हमने देखा कि रिएक्शन क्या था, फोटो रिएक्शन जो था फोटो केमिकल डिकम्पोजिशन था। और कलर ऑफ साल्ट भी चेंज हो जाएगा, फ्रॉम वाइट टू क्या हो जाएगा बच्चों, ग्रे हो जाएगा, ठीक है। और याद रखेंगे सिल्वर क्लोराइड को यूज़ किया जाता है फोटोग्राफिक में, ओके। अगला प्रश्न है व्हाट इज द रेंसिडिटी। बच्चों the process in which taste and smell of food gets spoiled is called rancidity, it happen due to the oxidation. फिर देखिए सवाल फिर रिपीट किया, ठीक है। प्रिवेंशन ऑफ रेंसिडिटी, तो बच्चों antioxidant are added to fatty acid to prevent oxidation. For example chip are pack, chips जो होते हैं chips <laughs> chips are packed in presence of nitrogen gas which prevent spoilage by the oxidation, okay. Next है food should be kept in air tight container in refrigerator, ठीक है। कहने का मतलब रेंसिडिटी को बचाने के लिए ना ये सब उपाय हम लोग बच्चों करते हैं, ये सब उपाय कर लो ना, मज़ा आ जाएगा। खाना जो हम लोग का है लंबे समय तक क्या होता है ना, प्रिजर्व रहता है, ठीक है। हम लोग एयर टाइट कंटेनर में कोई सामान को रखते हैं तो वो क्या होता है, लंबे समय तक प्रिजर्व रहता है, सुरक्षित रहता है, ठीक है। नहीं तो क्या होता है ना, ख़राब हो जाता है। देखते हैं ना गर्मी के मौसम में जो कितना जल्दी सामान ख़राब हो जाता है, लेकिन ठंडे के मौसम में थोड़ा सा आ, जल्दी सामान ख़राब नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि एटमॉस्फेयर रेफ्रिजरेटर में कैसे है, टेम्परेचर को हम लोग डाउन करके रखते हैं, तो ठंडा में ऑटोमेटिक जो है एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर कम हो जाता है। और बच्चों मैं बताऊँ, बहुत मज़े की बात बताऊँ मैं एक, कि यहाँ पर आप ध्यान दोगे जो बैक्टीरिया होता है ना बच्चों, बैक्टीरिया का एक अलग सा ग्रोथ है। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा दो ना तो बैक्टीरिया का ग्रोथ रुक जाता है, ठीक है ना। और बहुत कम टेम्परेचर रखो तो भी बैक्टीरिया का ग्रो-, ग्रोथ क्या होता है, रुक जाता है। तो एक बिल्कुल एक अलग फेनोमेनन होता है बैक्टीरिया के साथ, ठीक है ना, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। Write balance chemical equation for the reaction that take place during respiration, ठीक है। रिस्पायरेशन में देखो ग्लूकोज जो है सी सिक्स होगा बच्चों, C six H twelve O six होगा। कार्बन ऑक्सीजन से सीधा सीधी रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाएंगे, ओके। ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है बच्चों, क्यों? क्योंकि ये हीट जो होता है इसमें इवॉल्व होता है। फिर हमसे क्या पूछा है, combustion reaction, type of combination reaction that take place during the process and justify, give one example of the. तो कंबशन रिएक्शन का आप टाइप भी दे सकते हैं, नहीं कॉम्बिनेशन है, सॉरी, हाँ ठीक है, कॉम्बिनेशन या कंबशन भी कहलाएगा। तो कंबशन ऑफ मीथेन जो होता है एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और ये एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है।
अगला प्रश्न देखेंगे बच्चों, what is redox reaction, identify the substance oxidise and substance reduce in the following reaction. तो बच्चों दो रिएक्शन जिसमें ऑक्सीडेशन क्या होता है ना एंड रिडक्शन दोनों होता है, ऐसे रिएक्शन को हम रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। जैसे आप देख रहे हो lead oxide getting reduce and carbon is getting oxidise, देख रहे हो ना, लेड ऑक्साइड में ऑक्सीजन हट रहा है तो क्या हो रहा है ना, रिड्यूस हो रहा है, कार्बन ऑक्सीजन ऐड हो रहा है तो कार्बन क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो जा रहा है, ठीक है ना। तो एक रेडॉक्स रिएक्शन है ये जो है एक रेडॉक्स। इसी तरह सेकेंड वाला भी रेडॉक्स रिएक्शन है, क्योंकि मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या हो रहा है, एम एन ओ टू, यहाँ पे ओ टू होगा, is getting reduce and H C L is getting oxidise. Okay, आगे देखते हैं, write the balance chemical equation for the following reaction and identify the type of chemical, uh, type of reaction in each of the case. Thermite reaction, ox-, uh, iron third oxide react, uh, react with aluminium and gives molten iron and aluminium oxide. तो देख रहे हो आयरन थर्ड ऑक्साइड जो एल्युमिनियम के साथ रिएक्ट करके एल्युमिनियम ऑक्साइड मोल्टन आयरन बना रहा है, तो ये तो सिंपल है। और यहाँ पे देख रहे हैं आयरन जो है F E two O three में क्या कर रहा है ना, आयरन को हटा रहा है एल्युमिनियम, तो एक प्रकार का डिस्प्लेसमेंट भी रिएक्शन है, ठीक है। Molten iron is use for the repairing broken railway. याद रखने का ये जो रेलवे ट्रैक होते हैं ना वो टूट जाते हैं तो मोल्टन आयरन का ही प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है बच्चों की solution of potassium chloride when mixed with a silver nitrate solution and insoluble white substance is form, write a chemical equation involve and also mention the type of chemical reaction. तो बच्चों जब पोटासियम क्लोराइड जो है सिल्वर नाइट्रेट के साथ मिक्स होता है तो सिल्वर क्लोराइड बनाता है, पोटासियम नाइट्रेट बनाता है। ये भी आप देख रहे हो यहाँ पे आयन एक्सचेंज हो रहा था, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है और यहाँ पर ए जी सी एल का सॉलिड फॉर्म बन रहा है, इसका मतलब एक प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी है, ठीक है। अगला है hydrogen being a highly inflammable gas and oxygen being a supporter of combustion at water which is a compound made up of hydrogen and oxygen is used to extinguish fire. Why? तो बच्चों it is because properties of compound H2O are different from the precipitate of its constituting element that is hydrogen and oxygen. पूछा क्या समझ में आया? Hydrogen being a highly inflammable, ठीक है, oxygen being a supporter of gas, ठीक है, हाइड्रोजन क्या हो रहा है, इनफ्लेमेबल है, बहुत ज़्यादा ज्वलनशील, ठीक है ना, और ऑक्सीजन क्या हो रहा है, सपोर्टर ऑफ कंबशन है। लेकिन वहीं पे जब हम वाटर यूज़ कर रहे हैं मेड ऑफ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो क्या करता है, एक्सटिंग्विश फायर, वाई रीज़न? तो simple it is the properties of compound H two O are different from the, क्योंकि हमें पता है ना chemical reaction में क्या होता है ना कि रिएक्टेंट की प्रॉपर्टीज प्रोडक्ट की प्रॉपर्टीज से बिल्कुल डिफरेंट होती है, तो सारी की प्रॉपर्टीज आपको डिफर मिल रही है, इसलिए ऐसा होता है। अगला प्रश्न है using a suitable chemical equation justify that some chemical equation are determined by change in colour, change in temperature. तो बच्चों यहाँ पे हम देख रहे हैं कि using a suitable chemical equation justify that chemical reaction are determined by change in colour. तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, कलरलेस कंपाउंड को लिया था, ये दोनों कलरलेस, लेकिन इन दोनों जब आपस में रिएक्शन किया तो येलो पीपीटी वाला पी वी आई टू बनाया। तो आपको ये रिएक्शन रिमेंबर रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो आप स्टडी करते जाओ ना, खुद ब खुद ये सब रिएक्शन हमें याद हो जाता है। और उसी तरह बोल रहा है एक रिएक्शन ऐसा लिखो तो चेंज इन टेम्परेचर की वजह से हो, तो देखो कैल्शियम ऑक्साइड वाटर से रिएक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना देता है, हीट देखो इसमें चेंज हो जाता है दोनों का। अगला प्रश्न है solution of substance X is used for white washing. What is the substance X? State the chemical reaction of X with water and why does the color of copper sulfate solution change when an iron nail is dipped in it? तो बच्चों यहाँ पे, अ, सबसे मैं पहले बता दूँ, X जो होगा कैल्शियम ऑक्साइड होगा और कैल्शियम ऑक्साइड को हम वाटर से रिएक्ट कराएंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। ओके ओके नो प्रॉब्लम। और हीट भी देखो ये हीट दे रहा है, इसका मतलब ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक होगा। और सेक-, सेकेंड में यहाँ पे बी होगा, ठीक है। Why does the colour of copper sulphate solution change पूछ रहा है, तो it is because iron displace copper from copper sulphate. ऐसा कलर में चेंजिंग होने का रीजन है कि आयरन जो होता है कॉपर से ज़्यादा रिएक्ट, रिएक्टिव होता है, ठीक है। तो कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन से आयरन क्या करेगा, कॉपर को हटा के अपना स्थान बना लेगा, ठीक है, इसलिए इसका कलर जो होता है डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। अगला है बैलेंस केमिकल इक्वेशन। तो बच्चों हम लोग केमिकल इक्वेशन को कैसे बैलेंस करेंगे, तो आप देखिए यहाँ पे barium chloride H two S O four के साथ रिएक्ट करके बी एस ओ फोर बना रहा है प्लस एच सी एल। तो बच्चों मैंने आपको बताया ना, कोई भी chemical reaction को बैलेंस करने के लिए आप हिट एंड ट्रायल मेथड को अप्लाई करो। Hit and trial method apply करने के लिए मैंने आपको बताया कि सबसे, वह, सबसे पहले वह कंपाउंड खोजो जिसमें नंबर ऑफ एटम सबसे ज़्यादा है। जैसे कि पहला वाला कंपाउंड में देखो, इसमें, इसमें सब में तो बराबर लग रहे हैं, यहाँ पे भी देखिए पाँच एक छः, यहाँ पे ज़्यादा है छः है। चलिए हम लोग यहीं से बैलेंस कर लेते हैं। हाइड्रोजन को दो से गुना किए, फिर उसके बाद देख रहे हैं सब तरफ एटम की संख्या क्या होती है, बराबर हो जा रही है। इस तरह बाकी भी इक्वेशन को आप हिट एंड ट्रायल मेथड से खुद से बैलेंस करने की कोशिश कीजिए। अगला है what do you mean by exothermic endothermic. बच्चों एक्सोथर्मिक रिएक्शन सिंपल है जिसमें हीट बाहर निकल रहा है, और इंडोथर्मिक रिएक्शन जिसमें रिएक्शन रिएक्टेंट को हीट चाहिए, हीट मिलेगा तभी वो कंपाउंड बनाएगा। जैसे नाइट्रोजन ऑक्सीजन हीट मिलेगा इसे तभी एनओ बनाएगा। उसी तरह कैल्शियम कार्बोनेट को हीट अंदर दीजिएगा तभी ये कैल्शियम ऑक्साइड सी ओ टू में निकलेगा। ओके, इस तरह आप एक्सोथर्मिक में देखो कार्बन ऑक्सीजन जैसे आपस में मिलेगा इसमें हीट बाहर निकल रहा है, तो देखो हीट निकल रहा है ना, तो ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक, ये आपका दोनों इंडोथर्मिक है। अगला है प्रश्न, when you have mixed the solution of lead second nitrate and potassium iodide, what was the colour of the precipitate form and can you name the precipitate and write the balance chemical equation and is this also a double displacement reaction. तो बच्चों पहला क्वेश्चन है what does the colour of precipitate form. तो the colour of precipitate is yellow, the name of compound form of precipitate is P B I two. चलो रिएक्शन लिख दो ना।
हमने क्या किया ना, लेड नाइट्रेट को पोटासियम आयोडाइड से रिएक्ट किया तो हमें क्या मिला, पी बी आई टू। तो देखे कि रिएक्शन में क्या हो रहा है ना, आयन एक्सचेंज हो रहा था, ये रिएक्शन भी एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ठीक है। अगला प्रश्न है distinguish between a displacement reaction and double displacement. तो बच्चों डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होता है कि एक एलिमेंट दूसरे के कंपाउंड से उस एलिमेंट को क्या करेगा, डिस्प्लेस करेगा, और डबल डिस्प्लेसमेंट में आयन का एक्सचेंज होता है, ओके। तो आप पहला वाला रिएक्शन में देखिए डबल डिस्प्लेसमेंट है, लेकिन दूसरा वाला जो रिएक्शन है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, क्योंकि आयरन जो है कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन से कॉपर को डिस्प्लेस कर रहा है। अगला प्रश्न है when magnesium ribbon burn in air और ऑक्सीजन और प्रोडक्ट इज फॉर्म। तो देखो बच्चों मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ बर्न करेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा, और ये प्रकार का कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, और जो प्रोडक्ट बन रहा है वो मैग्नीशियम ऑक्साइड है, ओके। अगला प्रश्न है what is oxidation reaction and give an example. बच्चों मैंने आपको ऑक्सीडेशन रिएक्शन के विषय में बताया है, combination of oxygen atom, removal of hydrogen atom. इसके अलावा आप याद रखो अगर इलेक्ट्रॉनों का लॉस होता है तो भी ऑक्सीडेशन कहलाता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनों का गेन होता है तो रिडक्शन कहलाता है, ओके। तो हमसे पूछा जा रहा है ये ऑक्सीडेशन एंड एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक, ठीक है। तो बच्चों यहाँ से क्या हो रहा है ना कि वह रिएक्शन जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट इज एडेड और hydrogen electropositive element is removed, ये भी देखो एक और कॉन्सेप्ट दे दिया ऑक्सीडेशन का। Loss of electron also oxidation. तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन जो होते हैं ना ज़्यादातर वो एक्सोथर्मिक होते हैं, क्यों? क्योंकि इस रिएक्शन में हीट बाहर निकलता है, ठीक है ना। इस रिएक्शन में क्या होता है, हीट बाहर निकलता है। Loss of electron it means heat बाहर निकल रहा है, ओके। अगला प्रश्न है name of product form on strongly heating ferrous sulphate crystal, what type of chemical reaction occur in this change. तो बच्चों आयरन सल्फेट को हीट करेंगे तो iron F E two O three बनेगा, आयरन थर्ड ऑक्साइड बनेगा प्लस सल्फर डाइऑक्साइड और एस ओ थ्री, एक प्रकार का डिकम्पोजिशन। पहले भी हमने, हमने ये देखा क्वेश्चन को। अगला प्रश्न है what is the redox reaction. तो बच्चों रेडॉक्स रिएक्शन वैसे रिएक्शन कहेंगे जिसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों होता है। यहाँ पे आप देख लीजिए मैग्नीशियम का ऑक्सीडाइज हो रहा है और ऑक्सीजन रिड्यूज हो रहा है, तो हम कहेंगे यहाँ पे ये एक दोनों, अ, ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों दिखा रहे रिएक्शन, तो ये रिएक्शन जो है एक रेडॉक्स रिएक्शन है। अगला प्रश्न है write a balance chemical equation for the reaction between sodium chloride and silver nitrate. तो बच्चों सोडियम क्लोराइड और सिल्वर क्लोराइड नाइट्रेट आपस में रिएक्ट करके सिल्वर क्लोराइड और एन ए एन ओ थ्री बना रहा है। आप यहाँ पे देख रहे हो फिर से आयन का एक्सचेंज हो रहा है, ठीक है, ओके। तो ये भी आपका फिर से कैसा रिएक्शन है, तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। अगला प्रश्न है what change in colour in observe when white silver chloride is left expose to sunlight, state the type of chemical reaction this change. तो बच्चों सिल्वर क्लोराइड जो होते हैं उसका कलर ग्रे हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि एक प्रकार का फोटो, अ, केमिकल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। पहले भी इस रिएक्शन को हम लोग देखे हैं। अगला प्रश्न है what on what basis is a chemical equation balance. बच्चों chemical equation is balance on the basis of law of conservation of mass. देखते हैं ए-, एक ही तरह के क्वेश्चन <clears throat> बराबर घुमा घुमा के हमसे पूछा जा रहा है। अगला है what happen chemically when quick lime is added to water.
filled in a bucket. तो बच्चों कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करके स्लैक्ड लाइम बनाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, you might have noted when copper powder is heated in a china dish, the surface of copper powder becomes coated with a black color substance. How has this black color substance formed? What is the black substance? And write the chemical equation of the reaction that take place. तो बच्चों पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, how has the black colour substance form. तो जो कॉपर रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन से, कॉपर ऑक्साइड बनाएगा जो कि ब्लैक है, ठीक है। और second, what is the black substance, वही कॉपर ऑक्साइड ही बनेगा। और बोल रहा है केमिकल इक्वेशन लिखो, तो लिख दो copper plus oxygen gives copper oxide C O. अगला, what is meant by precipitation exothermic oxidation, ठीक है ना बच्चों। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन क्या होता है कि वैसे रिएक्शन जिसमें दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड, दो कंपाउंड क्या होते हैं, सॉरी दो कंपाउंड्स क्या होते हैं, एक्सचेंज करते हैं आयन का, प्रोडक्ट बनाते हैं और एक इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है ना, जो वाटर में इनसॉल्युबल रहते हैं, ऐसे रिएक्शन को हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन कहते हैं। For example A G N O three potassium iodide से रिएक्ट करके ए जी आई बना रहा है और ए जी आई का सॉलिड प्रेसिपिटेट बना रहा है, ठीक है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन वैसे रिएक्शन जिसमें हीट इवॉल्व होता है और ऑक्सीडेशन रिएक्शन वैसे रिएक्शन जिसमें oxygen O two, O two होगा इज एडेड और हाइड्रोजन इज रिमूव्ड, ओके। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा जा रहा है why is respiration considered as exothermic. तो बच्चों रिस्पायरेशन में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन बाहर निकल रहा है, तो हम इसे कहेंगे एक क्या हो रहा है ना, सॉरी, रिस्पायरेशन में क्या हो रहा है, हीट इज इवॉल्व, ठीक है। रिस्पायरेशन क्या हो रहा है, हीट बाहर निकल रहा है ड्यूरिंग रिस्पायरेशन, ओके, इसीलिए एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। Define the term oxidation reduction, देखिए फिर से आया oxidation reduction, now I think you can understand. अगला है identify the substance that oxidise and reduce, ठीक है। तो देखो यहाँ बच्चों जिंक क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है ना, क्योंकि जिंक ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो रहा है, बट सीओ जो है रिड्यूस हो रहा है क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ से निकल रहा है। अगला प्रश्न है balance the following chemical equation. हमें ये लेड नाइट्रेट जो है lead oxide N O two O two बना था, इसको बैलेंस करना था, तो हीट एंड ट्रायल मेथड से मैंने बैलेंस किया है, ठीक है ना। सबसे पहले एसी को लिया था, इसमें एलिमेंट्स एटम के नंबर को गिना था, उसके बाद बैलेंस किया है। अगला है in electrolysis of water why is the volume of gas collected over the electrode double that the gas collected over the electrode. तो बच्चों वाटर में क्या होता है ना, हाइड्रोजन ऑक्सीजन का जो रेशियो होता है वो टू टू वन होता है, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है, कि वॉल्यूम ऑफ गैस जो होता है वो एक इलेक्ट्रोड पे डबल होता है दूसरे इलेक्ट्रोड की अपेक्षा, ओके। अगला प्रश्न है on what basis chemical equation balance, तो law of conservation of mass पे। अगला है state one basis difference between a physical changes and chemical changes. तो फिर in a physical change no new substance form, जबकि केमिकल चेंज में बच्चों नया सबस्टांस बनता है। फिर लास्ट क्वेश्चन है what is mean by chemical reaction, तो chemical reaction क्या है, तो representing a chemical change is called chemical reaction. तो बच्चों ये 50 क्वेश्चन जो है ना लास्ट 10 ईयर्स में।
बार बार देखिए, कोई एक ही क्वेश्चन को रिपीट कर करके पूछा गया था, ठीक है। हम लोगों ने आज डिस्कस किया, I hope कि आपको ये एक तरह का एक आपके लिए ना एक Revision हो गया। एग्जाम में, एग्जाम से पहले अगर आप हर, हर चैप्टर में इस तरह के क्वेश्चंस को देख के जाओ तो आपके अंदर एक अलग पोटेंशियल रहेगी, एनर्जी रहेगी, और I hope कि आपको ना बहुत मज़ा आएगा एग्जाम में बैठ, एग्जाम में बैठने पर, एग्जाम का जब पेपर आएगा, जब आप लिखोगे, ठीक है, तो आप बहुत इंजॉय करोगे। ओके, तो चलिए आज हम लोग रहने देते हैं बच्चों, आज इतना, इसके बाद हम लोग आगे देखेंगे इस चैप्टर को, ऑब्जेक्टिव को भी देखेंगे, ठीक है। Okay, thank you.